नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Haryana के मौसम समाचार की जानकारी में। तो Haryana में मौसम विभाग ने जारी कर दिया है अलर्ट। आज रात से होगी इन क्षेत्रों में आज हिसार मौसम विभाग का अलर्ट जारी। आइए जानते हैं मौसम जानकारी, कब होगी बारिश, कब से लेकर कब तक बारिश होने वाली है प्रदेश में, बताएँगे पूरी जानकारी, कितने घंटे का अलर्ट जारी किया हुआ है, आइए जानते हैं इस वीडियो में पूरी जानकारी। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो Haryana में 48 घंटे बाद फिर से कोल्ड डे, 9.8 डिग्री गिरा पारा, पश्चिम विक्षोभ के प्रभाव से बारिश संभव, सप्ताह भर मौसम खराब। तो Haryana में 48 घंटे के बाद फिर से कोल्ड डे की शुरुआत हो गई है। मौसम विभाग ने 7 जिलों के लिए घने कोहरे का येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम विशेषज्ञों का कहना है कि पश्चिम विक्षोभ के प्रभाव से मौसम में ये बदलाव हो रहा है। अब 30 जनवरी से फिर Haryana के अधिकांश जिलों में बादल छाएँगे, साथ ही 5 फरवरी तक बारिश के आसार बने रहेंगे। रविवार को प्रदेश के अधिकांश क्षेत्रों में हल्का कोहरा व बादल छाए रहे हैं। इस कारण से दिन के औसत तापमान में 4.8 डिग्री की गिरावट आई है। मौसम विशेषज्ञ की माने तो आने वाले दिनों में मौसम में काफ़ी बदलाव आएगा। मौसम के इस बदलाव के कारण सूबे के कुछ जिलों में 30 जनवरी को बारिश के आसार भी बन रहे हैं। 1 दिसंबर के बाद से प्रदेश में बारिश नहीं हुई है, जबकि आमतौर पर जनवरी में अच्छी बारिश होती रही है। इससे पहले 2016 में सबसे कम बारिश शून्य के करीब दर्ज की गई थी, जबकि साल 2022 में पूरे महीने में 143 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश रिकॉर्ड की गई। मौसम विशेषज्ञों का कहना है कि 2011 के बाद यह पहली बार है जब जनवरी में बारिश नहीं हुई है। मौसम विशेषज्ञों का कहना है कि पिछले दो दिनों में धूप निकलने के दिन के समय राहत मिली यानी मिल रही थी। इसके साथ दिन के तापमान में बढ़ोतरी भी देखी गई थी। करीब एक माह बाद दिन का तापमान सामान्य से ऊपर या इसके करीब पहुंचा था। शनिवार रात को उत्तर पर्वतीय क्षेत्रों में कमजोर श्रेणी का पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हुआ है। इसके असर से प्रदेश के औसत न्यूनतम तापमान में 1.5 डिग्री की बढ़ोतरी हुई है और यह सामान्य के करीब रहा। वहीं औसत अधिकतम तापमान 4.8 डिग्री गिर गया। इसके साथ यह सामान्य से 4.2 डिग्री कम रहा है। तो यह है मौसम अपडेट। तो इस वीडियो में इतनी थी जानकारी। लगातार मौसम जानकारी के लिए भी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।